नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे Mithun Rashi की कि जुलाई का महीना जो आने वाला है वो आपके लिए, Mithun राशि वालों के लिए किस प्रकार की खुशियाँ या फिर थोड़ी परेशानियाँ अगर लाने वाला है तो ये सब हम आपको पहले से ही बताएंगे। तो ये जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि आपके भविष्य में आपके आर्थिक स्थिति, आपका करियर, आपकी फैमिली लाइफ, ये सब कैसा रहेगा तो ये बताएंगे हम। तो ये जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि अंत में हम आपको शुभ रंग और शुभ अंक भी बताएंगे और कोई परेशानी अगर आती है तो उसके उपाय भी हम साथ के साथ बताते हुए चलेंगे। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपका Mithun Rashi का कोई मित्र है तो उसके साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप चंद्र राशि के अनुसार इसे देखेंगे तो आपके लिए ये ज़्यादा इफेक्टिव होगा, ज़्यादा सटीक होगा। तो दोस्तों, अब ज़्यादा देर ना करते हुए Mithun Rashi के पारिवारिक जीवन की अगर बात कर लें तो Mithun Rashi वालों के लिए जुलाई में अपने परिवार में कई महत्वपूर्ण बातों को लेकर चर्चाएं हो सकती है। इस चर्चा में आपको एक्टिव रहना चाहिए, किसी के प्रति कटुता का भाव ना रखें। इस महीने Mithun Rashi वाले नया घर खरीदने का विचार भी कर सकते हैं या फिर घर बदलने की भी सोच सकते हैं। हालांकि जुलाई में Mithun Rashi वालों लोगों के लिए घर में सभी सदस्य आपके खुश रहेंगे। चिंता की बात है कि परिवार के किसी सदस्य का स्वास्थ्य थोड़ा खराब रह सकता है, तो इस ओर आपको सावधानी बरतनी होगी। अगर आपके बिजनेस और जॉब की इस महीने बात कर लें तो जुलाई के महीने में व्यापारियों को इस महीने थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है, वरना समझौते हाथ से निकल सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब कर रहे लोगों का नया मौका आपको मिलेगा, लेकिन उलझन भी आपको रहेगी। इस समय अपने भविष्य को लेकर कोई बड़ा निर्णय आप ले सकते हैं। निजी क्षेत्र में काम कर रहे लोगों को अपनी नौकरी के बारे में संशय बना रहेगा, जिससे आपका मन अन्य क्षेत्र दूसरी जगह जॉब ढूंढने में लगेगा। अगर आपकी शिक्षा और करियर की बात कर लें तो जुलाई के महीने में स्कूली स्टूडेंट के लिए जुलाई में नया करने का मौका मिलेगा, जिससे उनका ज्ञान बढ़ेगा। कॉलेज में पढ़ रहे स्टूडेंट अपने लिए कुछ नया करने का विचार करेंगे और इसके लिए अपनों से बड़ों का विचार विमर्श भी करेंगे। इसके लिए अच्छे से रिसर्च ज़रूर कर लें। कॉम्पिटिटर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे स्टूडेंट का ज़ोर नई चीज़ों को सीखने पर ज़्यादा होगा। अगर आपके जो सहपाठी हैं, साथ पढ़ने वाले हैं, आप उनका, उनके साथ दोस्ताना रवैया रखें, क्योंकि वो आपको अच्छी सलाह देंगे, लेकिन उनका मन कई चीज़ों में भी उलझा रह सकता है। तो आप आपसी समझ बनाकर रखेंगे तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आपकी लव लाइफ की बात कर लें तो जुलाई में जो लोग शादीशुदा हैं, अपने पार्टनर के साथ बाहर जाने का मन आपका करेगा, लेकिन ऐसा होना संभव नहीं है, इसलिए थोड़ी निराशा आपको हाथ लगेगी। प्रेम जीवन में रह रहे लोगों का पार्टनर के साथ रिश्ता थोड़ा कमज़ोर हो सकता है और जो लोग शादीशुदा नहीं है, कुंवारे हैं, उन लोगों का किसी की ओर आकर्षण हो सकता है। इसके लिए कुछ नया करने का आप कोशिश भी करेंगे, लेकिन स्वयं को ज़्यादा एक्साइटेड होने से बचाएं और किसी भी चीज़ की अति ना करें। अब आपकी हेल्थ लाइफ की अगर बात कर लें तो जुलाई के महीने में मिथुन राशि वालों के लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से ये समय अच्छा है। कुछ छोटी-मोटी बीमारियों को छोड़कर कोई विशेष समस्या आपको नहीं आएगी। जुलाई के तीसरे हफ्ते में जो लोग दमा के रोगी हैं उनको समस्या हो सकती है। साथ ही जुलाई के एंड में किसी वजह से नींद कम आने की समस्या से आप परेशान हो सकते हैं। कम नींद के कारण बेचैनी का भाव भी आप में रहेगा। अगर आपके लिए लकी नंबर और लकी कलर की बात कर लें, क्योंकि अगर कोई परेशानी आती है तो ये चीज़ें आपको बहुत काम में आएगी। तो शुभ रंग आपके लिए पाँच रहेगा और शुभ रंग आपके लिए नीला है और शुभ अंक पाँच रहेगा। तो इन दोनों चीज़ों का अगर आप अपने जीवन में अधिक से अधिक उपयोग करते हैं तो आने वाली समस्याएं आपकी ज़रूर दूर होंगी। तो दोस्तों, ये थी आपके जीवन का लेखा जोखा मिथुन राशि वालों के लिए। मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।